सिखाने का तरीका है, वरना लोग सीखते नहीं है।
हम्म।
वो एक जा टेंशन में बैठा, किसी ने आकर पूछ लिया, बोले भाई तेरे को किस बात की टेंशन होगी?
हम्म।
बोले यार मैं एसी लाया था डेढ़ टन का।
हम्म।
बोले अच्छा। बोले तोला तो बासठ किलो का निकला।
नमस्कार, अनिल प्रसाद के साथ मैं Vicky प्रजापति, Anokha Prayas यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ एक ऐसे व्यक्ति मौजूद है जिनकी कविता से आप हंस हंस कर लोटपोट हो जाओगे। जितने भी न्यूज़ चैनल है बखूबी शानदार प्रस्तुति देते हैं, चाहे वो न्यूज़ चैनल की बात हो या फिर कोई भी कवि सम्मेलन की बात हो या फिर टीवी शो की बात हो। हमारे साथ आज उपस्थित है sunder kataria जी। सबसे पहले सर नमस्कार, Anokha Prayas यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद, और मैं इस पूरी टीम का हार्दिक धन्यवाद करता हूँ, स्वागत करता हूँ आप सभी का, जितने भी लोग इस चैनल से जुड़ रहे हैं। सबसे पहला अनुरोध ये है कि Vicky भाई और अनिल भाई की ये टीम और भी इनके साथ जो लोग जुड़े होंगे, वो टीम कितने अलग-अलग लोगों से जाकर के, जो Haryana के लोग भारत में एक विशिष्ट पहचान बना रहे हैं, उन सबसे मिलकर के एक Anokha Prayas आप लोगों के सामने लेकर आ रहे हैं, उनकी बातें आप तक पहुंचा रहे हैं।
हाँ जी।
तो सबसे पहली बात दोस्तों, जो मुझे अंत में कहनी चाहिए लेकिन मैं सबसे पहले कहूँगा, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल से जुड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, अ, इस चैनल से जोड़ें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल वाला बटन तो हो गई, वो भी ज़रूर दबाएं, ताकि इन लोगों का ये प्रयास आप सब तक पहुंच सके।
जी। जी जी बिल्कुल। बिल्कुल।
और हम जैसे न जाने कितने ही लोग ऐसे हैं जो आप लोगों के मनोरंजन की अलग-अलग व्यवस्थाएं करते हैं, तो उन्हें भाई ढूंढते रहें, उनसे मिलते रहें, बातें करते रहें। और जी बताइए Vicky भाई, और क्या कुछ आप?
सर सबसे पहले आप किसी भी मंच पर जाते हो तो उससे पहले लोग हंसने लग जाते हैं, हंस हंस कर लोटपोट हो जाते हैं कि sunder kataria जी मंच पर चढ़ चुके हैं। लेकिन हमारी ऑडियंस को तब पता लगेगा जब एक मधुर आवाज़ में सुंदर सी हास्य कविता सुनाओगे आप।
देखिए ऐसा है कि ये तो आप सब जानते ही हैं कि जब कविताएं निकलती कब हैं, कविताएं निकलती तब हैं जब सामने लोग हों, हज़ारों लोग हों, लाखों लोग हों, जितने ज़्यादा लोग उतना ज़्यादा मनोरंजन।
जी। हाँ जी। बिल्कुल।
Vicky भाई ने बताया कि आपको देखते ही, आपको समझते ही, आपका नाम सुनते ही लोग हंसने लगते हैं। ये कारण है प्रभाव, प्रभाव डालती हैं कविताएं। कविताएं कोई बहुत ज़्यादा मैं शोध नहीं करता साहित्य पर, बहुत ज़्यादा शोध नहीं करता, मैं बड़ी सामान्य सी कविताएं लिखता हूँ और कविताएं अनुभव से आती हैं।
जी।
जैसे मैं आपको चार पंक्तियाँ अभी सुनाता हूँ, बिल्कुल अनुभव से। कोरोना काल जो गया, कोरोना काल में हमने जो अनुभव लिया, हमने उस अनुभव से कविताएं लिख दी।
जी।
अब मान लो कोरोना काल आया, उस समय हम लोगों ने शुरुआत में बड़ा खुशी से इस काल का स्वागत किया। अधिकतर पतियों ने, अधिकतर पतियों ने अपने घर में समोसे बनाए, रसगुल्ले बनाए, गुलाब जामुन बनाए और डेली फेसबुक पे आज घर में इमरती बनी, आज घर में जलेबी बनी, आज मैंने पोछा लगाया। उसने अपनी ऐसी दुर्गति कर ली, एक महीने बाद घरवाली ने काम वाली को नोटिस थमा दिया।
बोले इसकी ज़रूरत ही नहीं है, अगला पूरी तरह ट्रेंड हो गया। तो Vicky भाई यहाँ पर अनुभव कविता कैसे लिखवाता वो सुनिए।
हाँ जी।
तब मैंने लिखा कि अब पत्नी के शब्द चुटीले नहीं तीर से लगते हैं, क्योंकि पहले तो हम बहुत करते थे। अब पत्नी के शब्द चुटीले नहीं तीर से लगते हैं, बासी चावल दूध डालकर मस्त खीर से लगते हैं।
वाह।
और पति सभी जो खोट निकाला करते भिंडी तोरी में, अपने हाथ के जले भुने टिंडे पनीर से लगते हैं, अपने हाथ के जले भुने।
<laughs> वाह भाई वाह, क्या बात है।
तो इस तरह के अनुभव जो होते हैं ना, अनुभव हमसे कविता लिखवाते हैं।
हाँ जी।
कवि अपनी बातों के ज़रिए लोगों का मनोरंजन भी करता है और कुछ ना कुछ उनको सीख भी देता है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
जैसे यहाँ पर एक सीख हमें ये मिलती है कि हम देखिए, पत्नी है तो पति है, पत्नी है तो समाज है। सीख ये मिलती है कि हम जितने नखरे छांटते हैं ना, आज सब्जी में नमक कम था, सब्जी में ये कम था, कोरोना ने हमें सिखाया, हमें बताया कि जितना काम हमने किया कि वो सारा दिन कितना काम करती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो यहाँ पर पत्नियों की प्रशंसा करना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि आपके यूट्यूब चैनल से पत्नियाँ भी जुड़ें, वो यूँ ना कहें कि ये तो पत्नियों की बुराई ही करता है।
बिल्कुल। <laughs> हाँ जी, हाँ जी सर, बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs>
सर आपकी स्टार्टिंग से बचपन का दौर कैसा रहा, पढ़ाई लिखाई में कैसे रहे, कहाँ तक आपने पढ़ाई की, और जो ये कविताओं का दौर है कैसे शुरू हुआ आपका?
देखिए, कहते हैं, मैं एक किस्मत पे बड़ा यकीन करता हूँ। हम लोग, आप लोगों ने भी सुना होगा, हमेशा सुनते हैं कि भाई सब ऊपर वाले के हाथ में छोड़ दो, वो जो कराएगा या जो आपके भाग्य में होगा वो आपको मिलेगा।
जी। हाँ जी।
मैं कविता की लाइन का था ही नहीं, मैं करता था थिएटर।
हम्म।
मैंने बचपन से लेकर के और पोस्ट ग्रेजुएशन तक थिएटर किया, एक्टिंग की, बहुत ज़्यादा थिएटर किया, बहुत ज़्यादा खूब प्लेज किए।
हाँ जी।
ऑल इंडिया लेवल पर best actor, best director, best character actor, best comedian, सारे अवार्ड जीते, पूरी संस्थाओं से जुड़ा रहा। तो Vicky भाई, जहाँ तक डिग्री की बात है, देखिए कहते हैं कि कवि लोग बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी हो जाते हैं और कई कहते हैं कि कवि लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते।
हाँ जी।
पंद्रह साल कॉलेज में प्रोफेसर रहा हूँ और उसके बाद से पूर्ण रूप से कवि सम्मेलनों में कहीं एक किसी कवि मित्र को मैं मिला संचालन करते हुए, तो उसने कहा आप तो कविताएं अच्छी करते हैं, आप इस क्षेत्र में आ जाइए।
हाँ जी। हम्म, हम्म।
मैं उस क्षेत्र में आ गया, आ गया तो छा गया।
<laughs> बिल्कुल।
तो उसके बाद से कविताएं ही कर रहा हूँ। शिक्षण क्षेत्र भी अब छोड़ चुका हूँ और पूरी तरह से कविता के क्षेत्र में, standup comedy के क्षेत्र में काम कर रहा हूँ, लोगों को हंसाने।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो सर एक और हास्य कविताएं आने दो, क्योंकि बीच बीच में आनी चाहिए और लोगों का मनोरंजन भी बना रहे।
देखिए, लोगों के मनोरंजन की बात है, भाई ने कहा कि बीच बीच में आनी चाहिए कविताएं, आने दो। ये जो कविता के आने जाने का प्रयास है ना, ये लोगों की डिमांड पर होता है।
हाँ जी।
अब या तो आप इसमें कमेंट्स में लिख दीजिएगा कि भाई हाँ एक और आने दो, एक और आने दो, है तो ये रिकॉर्डेड, लेकिन बाद में जब ये चलाएंगे और आप लोग लिखोगे क्या और आने दो, और आने दो, और आने, फिर बुलाएगा, फिर बुलाएगा तो मैं इसका ऐसा पक्का इंतजाम कर दूंगा, यूँ कहेगा जी एक ही ठीक है।
हाँ जी। जी।
<laughs> और देखिए आजकल यूट्यूब चल रहा है, फेसबुक भी बहुत ज़्यादा चल रहा है।
हाँ जी।
सोशल मीडिया ने कोरोना के बाद बहुत ज़्यादा लोगों को जोड़ दिया है। तो सोशल मीडिया से संबंधित मैं कुछ बात ज़रूर बताऊंगा। पहले में और आज में क्या अंतर आया है दोस्तों, आप लोग सभी Haryana के तो खासकर इस चैनल पर जुड़े होंगे, आप सब लोग जानते होंगे कि पहले जब हम सुबह उठते थे ना तो धरती को चूमते थे, और आज सुबह उठते हैं तो फ़ोन को चूमते हैं, और ऐसे खुश हो जाते हैं जब दुकान खोल कर पूजा कर ली हो।
हम्म।
और अगर मान लो नेट ऑन करके जब हम कमेंट्स देखते हैं, बीस तीस कमेंट्स आ गए ना, तो ये समझ लो कि हो गई दस बीस हज़ार की बिक्री।
जी।
आने वाले समय में Vicky भाई हालात यही रहे ना, तो मैं पूरी जनता को बता रहा हूँ, आने वाले समय में माँ बाप अपने बच्चों को यूँ कहा करेंगे कि तेरी परवरिश के लिए दस दस घंटे ऑफलाइन रहे हैं,
बिल्कुल। हम्म। <laughs>
हर तू आज आँख दिखा रहा है। अगर उस टाइम हमने आँख लड़ा ली होती ना तो बेटा क्या पता कहाँ पैदा होता।
बिल्कुल।
ये हालात फेसबुक के हैं, ये हालात सोशल मीडिया के हैं। वो अच्छी बात है आप लोग अच्छे वीडियोस डाल रहे हो, अच्छे लोगों को लेके आ रहे हो, वरना कई लोगों ने तो सिर्फ वीडियो डालने का एक धंधा बना रखा है और वो उसमें ये नहीं देखते कि उन्होंने नेगेटिव क्या डाला, पॉजिटिव क्या डाला।
हाँ जी।
यही हालात फेसबुक के हैं। हम ये नहीं सोचते हम क्या डाल रहे हैं। आजकल Vicky भाई आप भी देख रहे होगे और पूरा जो लोग जुड़े हैं वो भी देख रहे होंगे, बंदा मरा फेसबुक पे, डेड बॉडी फेसबुक पे।
जी। जी।
हालात ये सोचते नहीं क्या कर रहे हैं क्या नहीं। वो एक भाई के लड़का हुआ ताजी ताजी, अगले ने लड़के की फोटो फेसबुक पर डालते हुए लिख दिया, ईश्वर की कृपा और आप सबके आशीर्वाद से
हाँ। <laughs>
आखिर मैं भी बाप बन ही गया, और आशा करता हूं कि भविष्य में भी आप लोगों का सहयोग यूं ही मिलता रहेगा। आप बताओ, इस पे भी लाइक तो आए सो आए।
जी।
एक भाई ने तो कमेंट में ही लिख दिया कि जब जरूरत पड़े
<laughs> जी।
भाई को याद कर लेना, भाई और भाभी की खुशी से बढ़कर हमारे लिए कुछ नहीं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ये हालात हैं, ये नेगेटिव नहीं है, ये नेगेटिव हमने खुद को कर लिया है।
जी।
हम इस तरह की चीज़ें डालने लगे हैं। एक और बीमारी आई है, वो बीमारी बताता हूँ। पूरी दुनिया में लगभग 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 तीन सौ करोड़ महिलाएं होंगी और फेसबुक पर पाँच सौ करोड़ हैं।
हाँ जी। <laughs>
कहाँ से आ गई? फेसबुक को आधार कार्ड से लिंक कर देना तो पता लगेगा कि जिसको हम इतने दिनों से इतने दिनों से सपना चौधरी समझे बैठे थे वो भूरेलाल हलवाई है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये हालात हो रखे। मैं खुद अपना अनुभव बताता हूँ, चार पंक्तियां सुनाता हूँ, आप कहते हो कविता सुनाओ।
हाँ जी।
कि रूप की रसीली थी वो, छोरी रंगीली थी वो, फोटो देख फेसबुक की मन ललचाया था, और सियाणा मैं भी बना घना, फेक आईडी बना, फोटो मैंने सलमान खान का लगाया था, और दोस्ती से बात हुई, पहली मुलाकात हुई, मिलने वो आई, मैं भी पार्क में बुलाया था, और खड़े मुस्काएं दोनों, नज़रें चुराएं दोनों, जीजा मैं था उसका, वो साड़ा मेरा पाया था, <laughs> जीजा मैं था उसका। ये हालात हो रखे हैं।
बिल्कुल।
घर में ही साठ घाट कर रहे थे सर वो तो।
घर में ही साठ गांठ पता ही नहीं होगा तो करेंगे क्या। ये दरअसल हुआ क्या है, ये जो आजकल के लड़के हैं ना और आजकल की लड़कियां हैं, ये दोनों फिगर मेंटेन करने के चक्कर में इनका अंतर खत्म होता जा रहा है।
हाँ जी।
ये समझ नहीं आ रहा लड़के में से लड़की में से लड़की कौन है लड़का कौन है।
जी।
हालात ये हो रखे हैं कि इतराए इठलाए आज की जवानी और सोचती है खूबसूरती ही बस प्यार है। कोई मधुबाला हेमा नरगिस जैसा नहीं, ना ही कोई सूरज से दिलीप कुमार है। छोरे छोरे जो वरुण और शाहिद से घूमते हैं, सुबह जब उठते हैं लगते तुषार हैं, और छोरियां जो मेकअप में लगती हैं कैटरीना, बिना मेकअप के सारी ललिता पवार हैं।
<laughs> बिल्कुल।
ये हालात हैं लड़के लड़कियों के। तो भाई इनका अंतर जो है ना वो काम खराब कर रहा है।
बिल्कुल सर।
तो कविताओं के ज़रिए हमने उनको समझाना ही तो है, क्योंकि हम तो देखो Haryana के लोग बड़े तगड़े होते हैं, बहुत स्ट्रोंग होते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग होते हैं।
बिल्कुल। हाँ जी।
हम कोई गर्लफ्रेंड नहीं रखते, क्योंकि गर्लफ्रेंड तो कमज़ोर लोगों की होती है, बहादुर लोग तो शादी करके खतरों से खेलते हैं।
हाँ जी।
और गर्लफ्रेंड रख भी लें तो मैंने बताया ना आजकल जो फिगर मेंटेन करने का चक्कर हुआ है, तो हम यूँ कहते हैं कि घी तेरे से हजम नहीं होता, दूध दही तू पी नहीं सकती, प्यार तेरे से खाक करूँगा ब्याह तक भी तू जी नहीं सकती। <laughs> तो उनका करेंगे भी के।
बिल्कुल।
और मान लो टशन दिखाने के लिए गर्लफ्रेंड रख भी लें, तो जब हम उसी की शादी में कन्यादान लिख रहे होते हैं ना, तो हमारा तो प्यार किसी और का हो रहा होता है। और लोग हमारे पास आके बैठ के झाड़ कुरेदते कुरेदते कहेंगे रसगुल्ले में मीठा कम था। तो इन लड़कों के लिए भी ये जो कहते हैं ना, मैं ये कहता हूँ कि जो पड़ोस की छोरी गलना यार वो आँख लड़ावेगा, देख लियो उसके फेरा में खील गिरता पावेगा।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> ये हालात है। तो घर के हालातों को कविता के जरिए सुधारा जा सकता है।
जी।
जितने लोग सुन रहे हैं वो अपने बच्चों को खिलाइए पिलाइए। कहाँ फिगर मेंटेन करने के चक्कर में लोगों को चक्कर आ जाते हैं।
हाँ जी।
सच्ची बात बता रहा हूँ, वो एक लड़का ऐसे ही स्कूटर चला रहा है बिल्कुल कमज़ोर सा, और थोड़ी देर में चल गया और उसको कैड़ी धूप में चक्कर आ गए, चक्कर आगे रोड पर पड़ गया, पूरी भीड़ इकट्ठा हो गई, पूरी भीड़ इकट्ठा। एक बुढ़ा बोला भीड़ हटाओ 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 हटाओ। जाके देखा उस बुढ़े ने, वो बंदा चकरा के वहां पड़ा हुआ है। बुढ़ा बोला रे कोई फटाफट जूस की बोतल लेकर आओ। वो एक बंदा जूस की बोतल ले आया, बूढ़े ने फटाफट ढक्कन खोल कर पूरी जूस की बोतल पी ली। यूं बोले आप जाके सांस आया ना, ऐसी डेड बॉडी देख के मेरे को चक्कर आने लग जाते हैं। <laughs> तो ये कारण यही है, इनको स्ट्रोंग करो, इनको खिलाओ पिलाओ। पहले के लोग जिस तरह से हृष्ट पुष्ट होते थे, काया में तगड़े होते थे, वही काम अब होना चाहिए।
बिल्कुल। सर जैसे बड़े बड़े मंचों पर आपने अपनी छाप छोड़ी है, उसके साथ साथ आपने टीवी शो किए, टीवी शो तक का सफ़र कैसा रहा और कैसे टीवी शो में आप पहुँचे?
देखिए जैसा कि मैंने बताया कि सब किस्मत पे है।
हाँ जी।
मेरे पास गुड नाइट इंडिया शो मैंने किया सब टीवी का, उसके दो तीन एपिसोड में करके आया।
हाँ जी।
रात को साढ़े दस बजे सब टीवी पर आता था। उसके बाद इंडियाज़ लाफ्टर चैंपियन शुरू हुआ सोनी टीवी का, जो एक अपना एक ब्रांड रहा है, कपिल शर्मा हो, सुरेश अलबेला हो, भारती सिंह हो, राजू श्रीवास्तव हो, सुनील पाल हो, सारे के सारे कॉमेडियन वहीं से निकले हैं।
जी। जी।
तो Vicky भाई कोई एफर्ट्स ही नहीं करने पड़े। वो कहते हैं ना, वो जब मेहर करता है ना, माँ सरस्वती कृपा करती हैं, तो अपने आप सब होता चला जाता है।
हम्म हम्म। जी।
मेरी वीडियो पता नहीं कहाँ से पंकज सारस्वत जी जो कि शो के डायरेक्टर थे, उन्होंने देखी और डायरेक्ट मुझे कॉल किया कि इस तरह का हम शो कर रहे हैं। इसकी बाकायदा मेरे पास ऑडिशंस के लिए भी कॉल आई थी, तब मैंने मना कर दिया था कि मैं नहीं आऊँगा ऑडिशन में, लेकिन कहते हैं मुझे इस शो में जाना ही था, लिखा था, तो सारस्वत जी का फ़ोन आया तो मैं शो में चला गया, शो किया।
हम्म। जी।
आज जब ये शो आया, मेरा पहला एपिसोड आया, तो पहले एपिसोड ने ही ऐसी धूम मचाई जो एक हफ्ते में लगभग लगभग पाँच छः करोड़ लोग उस शो को, मेरे एपिसोड को देख चुके थे। और उसके बाद जो आप लोगों ने भी देखी होगी कविता, मेरी एक रील sabji kya banau, वो रील मेरी इतनी वायरल हुई है, इतनी वायरल हुई है।
जी। हाँ जी।
आज से चार साल पहले मेरी कविता वायरल हुई थी, मेरे दादा की धोती, बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, लेकिन इस रील ने तहलका मचा दिया।
हम्म। बिल्कुल।
और इस रील पर मैं खुद कमेंट्स पढ़ने बैठता हूँ ना, तो कोई भी व्यक्ति ये नहीं कहता कि ये मेरे घर की समस्या नहीं है, ये हर घर की समस्या है।
हम्म हम्म।
तो उस रील के वायरल होने पे और इस पूरे फर्स्ट एपिसोड के वायरल होने पे, फिर सेकंड एपिसोड के वायरल होने पे काम बढ़ता गया। शैलेश जी का भी कॉल आया, मैं शोमारो टीवी का वाह भाई वाह भी करके आया।
जी।
कहीं भी किसी भी चीज़ में मुझे कोई जैक नहीं लगानी पड़ी। आप में अगर योग्यता है, आपके अंदर अगर टैलेंट है और आप सच्चे मन से अपने क्षेत्र से जुड़े हुए हो, ईमानदारी से काम कर रहे हो, तो फिर आपके रास्ते में कितनी बाधाएं आ जाएं, आपके रास्ते को कोई नहीं रोक सकता।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। सर एक बार वो रील्स और आने दो जो आपकी वायरल हुई थी सब्जी वाली।
हाँ ठीक है। देखिए, वो मैं खुद बहुत कम सुनाता था मंच पर, लेकिन कहते हैं ना, हमें नहीं पता होता कि लोगों को क्या पसंद आ जाए।
हाँ जी। हम्म। बिल्कुल।
तो वो कविता अचानक ही पसंद आ गई। एक प्रश्न किया था सुरेंद्र शर्मा जी ने इंडियाज़ लाफ्टर चैंपियन के शो पर कि सुंदर जी, आपके हिसाब से घर की सबसे बड़ी समस्या क्या है?
हम्म।
तो मैंने उन्हें कहा कि ये समस्या घर की नहीं है, ये तो पूरे देश की। और मैं तो ये कहता हूँ कि इसको राष्ट्रीय समस्या घोषित कर दिया जाए तो गलत नहीं होगा।
हम्म।
मैं इसको अंतर्राष्ट्रीय तो इसलिए नहीं कह सकता, मुझे नहीं पता कि बाहर जो देश हैं उनमें महिलाएं ही सब्जी बनाती हैं <laughs> या पुरुष सब्जी बनाते हैं। वो सब्जी बनाते ही कहाँ हैं, वो तो बस उबालते हैं मुर्गों को, मछलियों को, इनको उनको, उन्हें क्या पता खीरे टमाटर का स्वाद।
बिल्कुल। बिल्कुल, इसलिए राष्ट्रीय का नाम लिया आपने।
तो हाँ, तो इसलिए मैंने राष्ट्रीय समस्या कहा। और ये राष्ट्रीय समस्या कुछ यूँ है कि पति का, पत्नी का एक प्रश्न, sabji kya banau, इसका उत्तर भारत में किसी पति के पास नहीं है।
मैं आपको सिद्ध करके दिखाता हूँ कि घरवाली छोरे को सुला रही थी, थपकी दे रही थी, दूध प्यारी थी। बोली सब्जी क्या बनाऊं? एक बार तो आंखों में पानी उतर आया, एक बढ़िया सी सब्जी खाने का ख्याल मन में आया। बोली इतने मत घबराओ, आज की सब्जी आप बताओ।
जी।
मैंने कहा तोरी बना ले। बोली कल बनाई थी। मैंने कहा तो अरबी बना ले। बोली परसों खाई थी। मैंने कहा तो मैं अभी पनीर ले आऊं? बोली मैं क्या पनीर खाऊं? मैंने कहा तो पराठे हो जाएं। बोली मोटे हो जाओगे। मैंने कहा राबड़ी घोट ले।
जी।
बोली खाते ही सो जाओगे। मैंने कहा तो चटनी बना ले। बोली लहसुन कौन है? अरे मैंने कहा गट्टे बना ले। बोली बेसन कौन है? अरे मैंने कहा कढ़ी बना ले। बोली सामन लग गया। मैंने कहा दाल चढ़ाया। बोली छोरा जाग गया। ही यो कती नहीं सोएगा और कुकर की सिट्टी सुनते ही रोवेगा। न्यू करो ढाबे पे चले जाओ, एक दाल और चार बटर रोटी बंधवा लो। अब चाल पड़ा मैं भी ढाबे पे ना जाता तो भूखा ही मरता, पर करम भी कति सो गए थे, अंधेरा घना था, ढाबे भी बंद हो गए थे।
जी।
उल्टा आकर घर पर पूरी बात बताई। घरवाली फिर प्यार से मुस्कुराई, बोली पकड़ छोरे ने, मैं आटा गूंद ले आऊँ, पर ये तो बता सब्जी क्या बनाऊँ। <laughs> तो इस प्रश्न का उत्तर हमारे पास बिल्कुल नहीं है।
हाँ जी।
और अब भी मेरे घर में यह समस्या है, डेली मैं जैसे ही अपना काम करके अपने प्रस्तुति दे के किसी भी कार्यक्रम से घर लौटता हूँ, रास्ते में फ़ोन आता है, कविता सुन ली उसने, बीस बार सुन ली, पर फिर भी फ़ोन करके अगली पूछती है।
हम्म। <laughs> सब्जी क्या
तो दोस्तों किसी तरह अगर हो सके ना तो इस समस्या का निदान अगर किसी के पास हो ना तो इस चैनल पे एक कमेंट ज़रूर डालना। मैं भी पढ़ना चाहता हूँ कि कोई तो पति ऐसा हो देश का जो इस समस्या का समाधान बता सके।
जी। क्योंकि वहीं से स्टार्ट हुई थी सर सब्जी कैसे बढ़ क्या बनाऊं, और वहीं पे ख़त्म कर दी कि सब्जी क्या बनाऊं।
हाँ।
तो सर जैसे एक आपकी कविता बहुत वायरल हुई थी जिससे आपको नेम मिला, फेम मिला, करोड़ों लोगों में देखी गई, दादा की धोती, बहुत लंबी भी है और मज़ा भी आता सुनने में, एक बार वो आने दो।
<clears throat> मेरे दादा की धोती, ये वाकई मेरी कविता ऐसी है जिसने sunder kataria को sunder kataria बनाया है।
जी।
इस कविता की भूमिका भी कुछ ऐसी है जैसे मैंने आपको अभी चार पंक्तियां सुनाई थी ना पत्नी वाली।
हाँ जी।
हम जब छोटे थे ना, देखिए कविता हमेशा अनुभवों से निकलती है, ठीक है, उसमें कल्पनाशीलता होती है, लेकिन अनुभव जरूरी है।
जी।
कहीं ना कहीं कविता में सत्य का पुट जरूर मिलेगा। दादा की धोती जो कविता है ना, वो मेरे खुद के घर के अनुभव से निकली है और ये कविता वायरल इसलिए हुई कि ये कविता हर किसी को मन से जोड़ती है। जैसे सब्जी वाली हर घर की समस्या है, ऐसी जो धोती का अनुभव है ना, वो हर घर में जिसके बड़े बुजुर्ग ने धोती पहनी है।
हाँ जी। बिल्कुल।
और यहाँ पर बात सिर्फ धोती की नहीं है, घर में अगर खेस था, चद्दर था या तहमद जिसको हम बोलते थे लुंगी, वो भी पहनते थे, तो उसका भी अनुभव इसमें रहेगा। तो सुनिएगा कि कविता का शीर्षक मेरा ये एक पता नहीं क्यों ऐसा रहता है कि जहाँ से शुरू करता हूँ वहीं ख़त्म करता हूँ और ये अपने आप बन जाता है, ऐसा भी नहीं है।
हाँ जी। बिल्कुल।
कविता का शीर्षक मेरे दादा की धोती मेरी दादी ना धोती। ना दो, दादी की मर्जी। Haryana में तो दादा दादी का प्यार Vicky भाई ऐसा ही रहा है, आप लोगों ने भी देखा होगा, आपके बड़े बुजुर्गों ने भी देखा होगा।
हाँ जी, हाँ जी।
आपस में प्यार भी खूब होता है और तकरार भी खूब होती है। वो एक बार दादी ने चोड़ी होकर कहा, बोले मेरे लिए क्या कर सकता है। अब दादा Haryana का, Haryana का बंदा क्या करेगा? बोला किसी का सर फोड़ दूं मैं, चांद तारे तोड़ दूं मैं, धरती ने फाड़ रानी पानी काट जाऊं मैं। अरे एक बार बोल दे तू, मुंह जरा सा खोल दे तू, चांदी के लिए दांत सोने वाली जाड़ लाऊं मैं।
जी।
अब बुढ़िया आता और क्या लाओगा? हर बोला खान के छुआरे लाऊं, आलू के बुखारे लाऊं, लक्ष्मी की बेरी ते भी बेर झाड़ लाऊं मैं। और काया का मैं दारा सिंह, रब बन के मैं तारा सिंह, पाकिस्तान जाके हैंडपंप पाड़ लाऊं मैं। बुढ़िया बोली तसले तू चार घेर, गोबर के यार घेर, और भैंस ने नुहा के जोड़ लिया ना तू एक बे, और ओढ़ के दुपट्टा मेरा, सिमट का कट्टा मेरा, मारे घर में ही घेर आवे ने तू एक बे, और इतना उफन रहा, अरे दारा सिंह बन रहा, भीम की बहू ने छेड़ा मैंने तू एक बे। हर लाग री सा टूटी बाजो लीलू वाले घेर के माँ, उसने उखाड़ के दिखावे ने तू एक बे, तू बात कर रहा है हैंडपंप निकालने की। तब मैं कहता हूँ कि मेरे दादा की धोती मेरी दादी ना धोती, शुद्ध संस्कृति से लिपटी हुई कविता के धोती के थी कति कमाल थी, वाए तोलिया वाए रुमाल थी, उससे तो नहाते उससे न धोते, निचोड़ के गर्मी में ओढ़ के सोते, खाट पे बिछती बिस्तर बन जाती, गुड्डे गुड़िया का घर बन जाती। और Vicky भाई धोती के मच्छरदानी देगी थी, सकरात पे दादा ते नानी देगी थी।
जी।
अच्छा, दादा और नानी की यारी थी।
बिल्कुल।
मैं सच बात बता रहा हूँ, मैंने अपने घर में चीज़ देखी। अब ना दादा रहा, ना दादी नानी रही, ना दादी रही, दादी तो खैर इसी गम में मर गई। <laughs> मैं सच्ची बात बता रहा हूँ, हमारे घर जब भी मेरी नानी आती ना, मेरा दादा कहता, सच सच में कहता था, सुंदर रहे हाँ दादा भाई तेरी नानी नहा ली है नहीं, <laughs> तेरी नानी ने रोटी खा ली है नहीं। और ये दादी बात सुने करती तो किसके धोते धोवेगी। <laughs> तो दादा और नानी की यारी थी। धोती दादा ने बहुत प्यारी थी, दादा धोती ने जीता लाता और जिब भी नानी बुलाती ईसन बांध के जाता। दादा पे सुरूर मोटा चढ़ रहा था, चमकदार धोती पे घोटा चढ़ रहा था, और धोती पूरे गांव में छाली थी, और ईब तक तो कई बार आता में जाली थी। पहला मांग के पैर जाए करते, खूब पैंट शर्ट धोती कुर्ते खूब, ला भाई तेरी बढ़िया जूती है तू दे दे। ईब तक तो कई बार आता में जाली थी, और कदे खाली हाथ नहीं आई थी, कदे लाडू तो कदे जलेबी ले आई थी। और Vicky भाई धोती के थी कती जहरी थी, एक बार तो गांव के सरपंच ने भी पहरी थी।
और खूब बढ़िया मान ले आई थी, सौ रुपये मानते ले आई थी, पर दादी धोती ने देखते ही झींक्या करती है। ये इस कविता की अंतिम पंक्ति जिस पर पूरी कविता टिकी हुई है कि दादी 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 धोती ने देखते ही झींक्या करती, क्योंकि दादी ने धोती में नानी दिखा करती। <laughs> तो जिब भी देखती बैठ कर रोती, पर मेरे दादा की धोती मेरी दादी ना धोती, मेरी दादी ना धोती।
बिल्कुल, वाह भाई वाह। भाई आप जितने भी ऑडियंस से जुड़े हुए हैं Anokha Prayas चैनल से, कमेंट करके ज़रूर बताओ कैसी लगी सर की कविता, क्योंकि बहुत शानदार प्रस्तुति देता है। जितने भी बड़े बड़े मंच हुए, कवि सम्मेलन हुए, बहुत शानदार प्रस्तुति देते हैं और जो ऑडियंस देखने वाली है हंस हंस कर लोटपोट हो जाता है। सर आपकी क्या इच्छा है, अपने आप को किस लेवल पर देखना चाहते हो?
फिलहाल तो मैं अपने आप को Anokha Prayas के चैनल पर देखना चाहता था, वो मैंने देख लिया। और देखिए, मैं कुछ नहीं देखना चाहता, जो मुझे ईश्वर ने और जो मुझे माँ सरस्वती ने दिखाना है वो दिखाएंगी।
जी। हाँ जी,
मित्रों, एक बात बता दूं, आप लोग भी सब सुन रहे हैं, कविता में वो ताकत है जो तख्ता पलट कर देती है।
बिल्कुल।
बड़े बड़े कवियों का, चाहे वो पृथ्वीराज चौहान के समय से हम ले लें, इतना योगदान रहा है सरकारों को बदलने में, सत्ता को हिलाने में, देश के परिवर्तन में, समाज के परिवर्तन में।
हम्म।
और माँ शारदा ने इतना सब कुछ दे दिया कविता से, आज मैं पूरी दुनिया घूम रहा हूँ, बड़े बड़े शोज़ कर रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ। तो जो ईश्वर ने दे रखा है, जो माँ ने दे रखा है, वो मेरे लिए बहुत है। वो जो और देंगे वो मेरे लिए बहुत होगा।
जी।
मेरी एक इच्छा है, इच्छा ये है कि मेरी कविताएं समाज में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में समाज को सुधारने के काम आएँ, लोग हंसें भी और उससे कुछ ना कुछ सीखें भी। बस इससे बड़ा मेरा और कोई उद्देश्य नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर अंत में Anokha Prayas यूट्यूब चैनल की टीम को क्या कहना चाहोगे? उससे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपके गुरु कौन रहे?
देखिए, ये आपने अच्छा प्रश्न किया। हर फील्ड में कोई ना कोई किसी ना किसी को गुरु मान के चलता है, ये सच बात है।
बिल्कुल।
इसमें ना एक छोटा सा इंसिडेंट मैं पहले बताऊंगा। मेरे पिताजी ने मुझे ये बात सिखाई थी जब हम बहुत छोटे थे, पिताजी हमें तभी छोड़कर चले गए, लेकिन वो एक बात बताते थे कि बेटा जीवन में कोई भी व्यक्ति आगे बढ़ता है ना तो बिना गुरु के नहीं बढ़ सकता।
जी।
हमने कहा पिताजी इसका कोई, तो उन्होंने एक उदाहरण दिया था हमें, सच्चा दृष्टांत उन्होंने बताया था। बोले बेटा मैं एक तुम्हें बताता हूँ कि कोई अगर गुरु का नाम छुपाता है तो उसके साथ क्या होता है। कोई एक बंदा था, हल चलाता था। हल तो आप सब लोग पूरा Haryana सुन रहे हैं, सब जानते होंगे।
हाँ जी। बिल्कुल।
हल में जो ज़मीन को चीरने वाला हिस्सा होता था उसको बोलते थे कुस्सा।
जी।
कुस्सा, हम उसको कुस बोलते थे। रोहतक में कुछ बोलते होंगे, बहादुरगढ़ में कुछ बोलते होंगे सब लोग। तो उस हल चलाने वाले के अंदर ये कला आ गई कि उस कुस्से को उछालता था और उसको मुंह में पकड़ लेता था। उसने कला सीखी एक हंस से।
हंस मछली को उछालता था और मछली को, सॉरी बगुला मछली को उछालता था और मछली को पकड़ लेता था मुंह में उछाल के। हल चलाने वाले ने कला उस बगुले से सीख ली और वो उस लोहे के कुस्से को उछालता और मुंह में पकड़ लेता था। अब वो पूरे देश में तमाशे दिखाने लगा, उससे उसको पैसा मिलने लगा, पैसा मिलने लगा तो उसका घर भरने लगा। लेकिन कहते हैं ना, इंसान का अगर नाम हो जाए ना तो उसे घमंड नहीं करना चाहिए दोस्तों।
जी बिल्कुल।
घमंड इंसान को बर्बाद करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगाता। तो उसको घमंड हो गया, घमंड हो गया तो किसी ने आपकी तरह उससे प्रश्न किया, भाई साहब आप इतनी बढ़िया कला जानते हो, आपका गुरु कौन है? प्रश्न यही था।
जी।
उसने कहा मेरा कोई गुरु नहीं है। उस व्यक्ति ने कहा, बोले कोई तो गुरु होगा। बोले ना मेरा कोई गुरु नहीं है। बोले तो अब उछालिए। जब उसने कहा मेरा कोई गुरु नहीं है, और उसके बाद जैसे उसने वो कुस्सा उछाला, वो सीधा आके उसके गले में लगा, खत्म।
हम्म।
तो उससे हमें सीख मिलती है कि गुरु के बिना तो ज्ञान संभव नहीं है, गुरु तो जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी।
अब मुझसे पूछा गया मेरा गुरु कौन है, देखिए मैं तो बताऊं, मैं थिएटर का आदमी था, मैं कविता के क्षेत्र में मुझे लाने वाले बहादुरगढ़ के वरिष्ठ पत्रकार हैं, वरिष्ठ कवि हैं कृष्ण गोपाल विद्यार्थी जी, वो मेरे गुरु हैं जिन्होंने मुझे सुना, मुझे सुनकर मंचों पर लेकर आए, मेरी कविताओं में सुधार भी किया, मुझे शुरुआत में मंच भी दिए, और उन्होंने भी एक बात कही थी कि अगर तेरे अंदर योग्यता होगी तो तू अपने आप आगे बढ़ेगा।
जी। हम्म हम्म।
और आज मैं पूरे देश में, देश के बड़े चैनलों पर, सारे न्यूज़ चैनल पर हर जगह कविता पाठ करता हूँ। ईश्वर की कृपा से खूब यश, वैभव, धन संपत्ति सब प्राप्त हो रही है, जिसका एक मैं ये कहूँगा कि प्रतिभागी मुख्य रूप से विद्यार्थी जी भी हैं।
जी। जी।
विद्यार्थी जी के कारण ही ये सब कर पाया हूँ, तो मैं उनका धन्यवाद भी करता हूँ और उनको प्रणाम भी करता हूँ आपके चैनल से।
बिल्कुल। तो उनके बारे में कुछ थोड़ा सा बताएं सर, बिल्कुल शॉर्ट में, क्या ताकि ऑडियंस को भी उनके बारे में कुछ पता लग सके।
विद्यार्थी जी बहुत शानदार गज़लकार हैं, हमारे देश के जाने माने कवि हैं, देश के हर मंच पर उन्होंने कविता पाठ किया है।
हाँ जी।
और मैंने बताया ना कि वो वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, न केवल बहादुरगढ़ बल्कि देश के सभी पत्रकार संघों से भी वो जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल।
और कविता में उनका एक अलग नाम है, उनकी एक बड़ी प्रसिद्ध कविता है भगत सिंह के आंसू, जो कि पूरे देश में उन्होंने गीत लिखा था मनोज कुमार जी के किसी फिल्म के लिए, लेकिन आ, किसी कारणवश वो फिल्म ही रिलीज़ नहीं हो पाई, तो ये गीत रुक गया।
हाँ जी।
ये कविता उनकी बड़ी प्रसिद्ध है, आपको कभी समय मिले तो यूट्यूब पर उनकी कहीं ना कहीं ये वीडियो ज़रूर होगी भगत सिंह के आंसू, आप उन्हें सुनिएगा और समय मिले तो उनसे मिलकर आइएगा, उनका इंटरव्यू लीजिएगा, आपको भी आनंद आएगा और लोगों को भी पता लगेगा कि कृष्ण गोपाल विद्यार्थी जिस व्यक्ति विशेष का मैं नाम ले रहा हूँ वो सिर्फ कहने मात्र में नहीं, वो लिखने मात्र में और सुनने मात्र में बहुत ही शानदार गज़लकार, गीतकार और कवि हैं।
जी जी। जी जी बिल्कुल। तो सर अंत में Anokha Prayas यूट्यूब चैनल की टीम को क्या कहना चाहोगे आप?
देखिए, मैं Anokha Prayas यूट्यूब चैनल की टीम को, खासकर Vicky भाई और अनिल भाई को और उनके साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, इन सबको शुभकामनाएं देता हूं कि इनका भविष्य और उज्जवल हो और जिस तरह से लोग हमसे जुड़ रहे हैं और बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज से जुड़े, और आप सब भी जितना हो सके, क्योंकि ये चैनल जब Vicky भाई मुझसे मिले तो इन्होंने बताया कि हम आ, उन व्यक्ति को ही अपने चैनल पर नहीं लेकर आते जो जिसकी कहीं भी किसी भी प्रकार से नकारात्मक छवि हो, क्योंकि हम समाज को अच्छी चीज़ें दिखाना चाहते हैं, समाज को कुछ सिखाना चाहते हैं।
जी।
तो दोस्तों, Vicky को, अनिल को और इस चैनल को आप लोग बढ़ाइए, जितना बढ़ाएंगे और आप लोग भी जितना आगे बढ़ेंगे, जितना और लोगों से जुड़ेंगे, उतना आप लोग और आगे बढ़ेंगे।
जी।
मैं आपके चैनल के लिए भविष्य की शुभकामनाएं देता हूं और पूरी जनता, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, मैं सबका हार्दिक धन्यवाद करता हूं, इस टीम का धन्यवाद करता हूं कि इतना कीमती समय इन्होंने अपना मुझे दिया और मुझे सुनने के लिए आप लोग भी आए। बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल, thank you sir. जुड़े रहिए Anokha Prayas यूट्यूब चैनल से। वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फेसबुक और Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके उनको भी फॉलो करो। इसी प्रकार नए नए व्यक्तियों से, नए नए टैलेंटेड बच्चों से आपको मिलवाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।